ब्लू कट लेंसे और एक आते हैं ब्लू फिल्टर लेंसे तो दोनों में बहुत डिफरेंस है वही मैं आपको आज बताने वाला हूँ हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल अमेत आप्टिकल्स इंडिया होप कि सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आज जैस टॉपिक पर हम लोग बात करने वाले हैं वो है ब्लू कट लेंसे नाम आपने बहुत सुना होगा ब्लू कट लेंसे ब्लू फिल्टर लेंसे यूवी रे प्रोटेक्शन वाले लेंसे ऐसे बहुत सारे लेंसे मार्केट में अवेलेबल हैं तो उनी में से एक है ब्लू लाइट प्रोटेक्शन वाले लेंसे उसमें दो टाइप के लेंसे आते हैं एक तो आते हैं ब्लू कट लेंसे और एक आते हैं ब्लू फिल्टर ले तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा वीडियो को लाइक करना मत भूलना मेंट करके अगर आप अपनी वैरी है जो बताएंगे न मुझे बहुत अच्छा लगएगा उसको सॉल्व करने में तो सबसे पहले बात करते हैं ब्लू कट लेंस की ब्लू शेस को थो ब्लॉक करता ही करता है लेकिन जो क्विसेंश्यल रे होती है लेकि जरूरत है हमारे अखों को वह उनको भी ब्लॉक कर देता है क्योंकि वो एक लुधॉ एक ब्लू रहाइक ललेलसे फिर आते हैं हमारे blow filter lenses अब ब्लू फिल्टर लेंसे में क्या होता है कि जो harmful rays है ब्लू rays वो तो हमारी आँकों तक नहीं पहुचने देगा लेकिन जो essential light है essential blue light है जो हमारी आँकों को फायदा पहुचाती है उसको वो block नहीं करता है बल्कि उसको आने देता है आपकी आँक तक तो blue filter lens और blue cut lens में सबसे बड़ा difference यही है कभी कभी क्या होता है मैं देखता हूँ मेरे पास जो customers आते हैं उनकी एक query रहती है कि भाया मैंने ये blue light protection वाले lenses लगवाये थे और आप क्या ये चेक करके बता सकते हो कि ये blue light protection वाले है या नहीं है जैसी मैं उन पर blue rays डालता हूँ तो वो lens के पार जा रही होती है तो इसका मतलब है ये कि वो blue light protection वाले lenses नहीं है तो टाइप के lenses होते हैं एक ARC lenses होते हैं anti-reflective coating वाले वो क्या होता है वो night vision में ज्यादा यूज़ करते हैं तो आप जब भी blue light protection वाले lenses लगवाये तो उसे एक बार चेक जरूर कर लें अपने जो ARC anti-reflective coating वाले lenses होंगे उनमें वो rays आर पार जाई की और जो blue light protection वाला होगा उसमें वो rays को ब्लॉक कर देगा हम blue light protection वाले lenses के साथ में एक और कमी कह लिजिए या फिर कुछ लोगों के लिए कमी है कि उसमें थोड़ा सा yellowish lenses होते हैं वो उनमें जो vision होता है जैसे आप कित्री भी white चीज को देखेंगे तो एक थोड़ी सी yellow दिखेगी वो चीज आपको वैसे जादा तर लोग इसकी कोई कम्प्लेन नहीं करते हैं लेकिन एक ये कम्प्लेन कुछ लोगों से मुझे मिली है कि उसमें yellow color का एक vision आता है कोई भी white चीज को देखने पर वो yellow off white सी लगती है अगर आपको भी ये problem face हो रही है तो बिल्कुल निशेंत रही है उससे कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है अब 1500-1800 के बीच में blue cut lenses मिल जाएंगे आपको अब वहीं अगर आप blue filter lenses की बात करें तो blue filter lenses हमें मिलेंगे 3700 से start होते हैं और वो फिर 8-10,000 रुपे तक के आते हैं तो blue filter lenses इसी लिए कम use होते हैं क्योंकि वो थोड़े expensive हैं लेकिन मैं सभी लोगों को recommend करूंगा कि blue filter lenses की तरफ जाहिए blue cut lenses को थोड़ा सा avoid कीजिए तो मैं समझता हूं जो मैंने जानकारी आप लोगों को दिये वो sufficient होगी और मुझे लगता है कि अब आगे से आप जब भी blue cut lens या blue filter lens खरीदेंगे तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी thank you so much for watching like comment and share is very important for me अगर आप लोग करेंगे तो मुझे एक help मिलेगी motivation मिलेगा अपनी वीडियो और ज्यादा informative वीडियो बनाने में thank you so much